स्वागत है आपका इल्टी 20 लीग शार्जा वोरियर्स से आज हमारे साथ एक और खिलाड़ी जुड़ रहे हमने पहले विन लूइस से बात की थी आज बात करेंगे मौमन नभी से अफगानिस्तान की टीम के पूर कप्तान और इसके साथ-साथ हिंदुस्तान में आप लोग आई पील की वज़र से भी उन्हें बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं नभी भाई बहुत-बहुत स्वागत है आपका इसमिल्यार मारही थैंक यू भाई नभी भाई सबसे पहले शुरुवात शार्जा वोरियर्स के साथ ही करते हैं थोड़ा सा आपकी टीम के बारे में मैं जानना चाहता हूं मोई नाली की कप्तानी इसके साथ इसे मेंने कि एविं लूइस्सा की भी हमने बात की थी कैसे देख रहे हैं पूदी क्योंकि आप दुनिया-भर दुनिया भर में खिलते इस लीग को आप कैसे देखते हैं और खास-तोर परं आप exacerb an एक नया लीग है जिस तरह ब इन्हें अनिस प्राइब कि स्टार्ट करें दस्ते इसमें पावर हीटर्स पेनर्स और सीनियर प्लेर्स वह सब का कंबिनेशन बहुत अच्छा है इस कंडिशन के लिए यूई की कंडिशन के लिए मिशाला एक अच्छा पर्फॉर्म करेंगे आपने आपको किस तरीके से अब अपने अपको किस तरीके से से अस तरीके से आप लगातार बढ़िया गेंदबाजी करते रहे हैं और बिंग इन फिंगर स्पिनर आपको उतनी जादा डिफिकल्टी होती नहीं है थोड़ा सा इसके बारे में बता पाएंगे जो यंग लड़के आ रहे हैं दुनिया भर से या फोट डाट मैटर लड़कियां भी अगर देख है क्योंकि अब तो हम लगातार देखने की लड़कियों का क्रिकेट आई पील की विमिन्स बिग बाच लीग सारी की सारी चीज़ें तो किस तरीके आप क्या बताना चाहेंगे उन लड़के लड़कियों को इस डिपेंड ओन का कंडिशन बहुत मैडर करता है किस तरह कंडिशन धेपो जद बैट्समन के ये अच्छा होता है तो उसके जादा आप व İ्रियेशन से कम लोगे बैस्मान hes KANS को देखे कि बैस्मान का भी मूड में है मारने के मूड में है, रोकने के मूड में है, या सिंगल के मूड, कि उसके मताबक आपने बॉल जाराने कआपने है कि दर वो ज्यादा ट्राइक कर रहा होगा तो उसको देखे होंवर्क करके फिर हम हर बैट्समें को बॉलिंग करते हैं इसी तर आई पेल में भी जब मैच के लिए जाते थी तो पूरा होमवर्क करके हरे बैट्समें का वीक पॉइंट और स्ट्रेंद स्रॉंग पॉइंट हम दिए उस मताबक के साथ हम फिल्ड प्लैसिंग करते थी उस तरह हम बालिंग करते थी ऑई इस बालर के इस बैट्समें के लिए कौन सा बालर जड़ादा एफेक्ट होता हे तो वही करते थे हम ज्यादा करते हैं कर Τृंटर मुझे थे तोड़ा तो मैं कोशिश करता हूं करो आगर नहीं मिलता था तो कोश़िश करता है तो लाइन लेंग बहुत mean important होता है मेरा किधर रोम बोल करें भी कौन से लैनड पे करें फूल करें योर्कर करें तोड़़ पीछे करें कि जियादा पीछेना हो कि वो बैक फूट पे अपको मारें या ज्यादा आगे ना हो कि फ्रंट फूट पे आगे चक्का मारें आप तो ये बहुत होता है अफगानिस्तान के फैंस बहुत जादा है शारजा में खुबसूरत मैदान है शारजा वारियोस की टीम को मुझे लग रहा है जम के वर्ड बहुत ज्यादा है शारजा में जो काम के लिए दे तो आसपास जगे होते हैं उनके तो इस टाम शारजा वारियोर में चार आफगान प्लेयर के रहे हैं मेहून इन है गुर्बस है और नूर आहमद है नूर भी ज्यादा फोन फैन फालोर्वर्ड ज्यादा होंगे और शारजा वारियोर को सपोर्ट करेंगे लोग और और भी हमारे टीम में अच्छे बड़े बड़े नाम है तो विए ग्रेट टॉर्णमेंट और इंशाला इंज्यादा करेंगे फैन्स नभी भाई एक चीज जाते जाते जो आप से जानना चाहरा हूँ वो खास तोर पर अफगानिस्तान क्रिकेट को आप आने वाले समय में किस तरीके से देखते हैं क्या लगता है यह जो राइज हो रहा है इसमें आपको लगता है कुछ चीज़ें अभी बहुत जादा जरू बड़े जल्दी से समय में यहां तक पहुँच गई है जहां पर हर कोई उनको एक स्ट्रॉंग कॉम्पिटीटर के तौर पर देखता है क्या वज़ा मानते हैं आप इस सीज़ की जिस तरह बात अपने किये के क्वालिफाई हम हो गए यह क्वालिफाई हम पहले से प्लैन कर चुके कि हमने यह मैचिस जिदने हैं तो क्वालिफाई होंगे हमारे मैच अभी भी बाकी है मगर जो हम जो हम जो मैचिस हमने प्लैन किये थे अगेंस आइरलेंड अगेंस जंब मैचेज हमने प्लैन किये हुए दे कि हमने इस इन पॉइंट से हराना चाहिए हमें तो हम क्वालिफाइ होगे हमें वही किया है लड़कों ने बहुत महनत करके यह मैचेज जी दे और स्ट्रेट आवे क्वालिफाइब अभी इदर क्वालिफाइब हो गए और भी महनत करना च के लिए और किस तरह टीम कंबिनिशन बना इसका कंडिशन के लिए तो जाके उदर हम पिर परफॉर्म करेंगे अगर हम यह नहीं सोचेंगे का हमारा टीम कंबिनिशन क्या है हमारा उदर कंडिशन क्या है और हमने कौन से प्लेयर सेलेक्ट करना है और उस पे हमने किस तरह क करना है उस लेवल पे अगर उस लेवल पे हम काम नहीं करेंगे तो फिर फिर पसेंगे उदा तो इंशालों आपका लास्ट सीजन था है सारेच के लिए उसमें मैं जानना चाहरा हूं संप्राइजर साइदराबाद के लिए उसमें काफी चीजें हुई चाहिए वो डेविड वर्नर के साथ चीजें हुई डेविड वर्नर की कप्तानी भी चली गई टीम के कॉंबिनेशन के बारे में भी शायद उन्हें बहुत जादा नहीं पता रहता था आपको जिस तरीके से ये सारी की सारी चीजें हुई बुरा लगा है इस प्लेयर की इतना चैंपियन खिलाड या फ्रेंचाइजी ने मतलब बिल्कुली जो है कॉंफिडेंस चोड़ दिया उस खिलाडी से ये चीजे आपको बुरी लगती है फ्रेंचाइजी क्रिकट पर या इसके बारे में आप कुछ और बताना चाहते हैं संद्राइजस हाधराबाद में जिस तरीके से वह सीजन ग या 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 ने वहाँ कुछ दो साल या हो गया है किशनिक किया है क्यों किया है थीम का नीज हो गया है तो परह आ कमबिनेशन कोंटंग था Coach and redeem को बिल्कुल बादोब कोंडी माहो ces जूंघ कि दो अनकं दो साथ और प्लींजिए कccs फ्रेंचाइज साथ लिए आफ में दून सोचना चाहिए है कि हैं टीम को किस तरह build करें और ना कि इसको destroy करें जी हो तो उसको यही हो ना करना चाहिए तैक एह कि सतरह टीम को build करें अराम-अराम से अलोली जो् Alan ना एक दम से हम टीम को सतंब करो ये बांकी players को ले आओ तो इसे टीम को build करने में ठाइम लगता है उसको टीम का कंबिनेशन बनाए कि अग्या आप देखो राशिद के साथ तक्रीबर पांच चे साल एक ब्रेंड था इसारेच का उन्होंने राशिद को छोड़े जब राशिद को छोड़ दिया तो इसमीन यह पता नहीं यह लोग क्या करना चाहिए पांच यह लोग कि राशिद था एसारेच का ब्रेंड था हम इसारेच ने एक उस पर इंवेस्ट किया है तो उसको नहीं चोड़ना चाहिए ता राशिद को क्योंकि अब बाकि भी इस तरह जो प्लेयर्स थे और टॉप प्लेयर्स थे जो के इसको नाम दिया है उसको इसको एक्सपेंस की उन पर किया है तो उनको सबको उनको हटा दिया पता नहीं I don't know वाइज नहीं करना चाहिए इसका नभी बाई एक जाते जाते बस आपके साथ रापिड फार कोश्टन्स है आप से जवाब चाहता हूं आपने डो टीमों के लिए भी रेप्रेजेंट किया दो टीमों को उस तरीके से आप क्या देखते हैं आपके आपने जितना खेला या जो भी देखा बेस्ट बोलर अकॉर्डिंग तो यू इंडिया इप्ल बॉम्रा बॉम्रा वन प्लेयर यू वॉंट की मतलब आपकी इस शार्जा वोरियर टीम का हिस्सा होता अगर आप कहीं से भी पूरी दुनिया से लेकर आना चाहें इस वक्त पे एक खिलाडी जो भले ही वहाँ पे हो इसी पिक के लिए आपको बोलू कि भई एक खिलाडी जो शार्जा वोरियर में आना चाहिए पूरी दुनिया में से कोई एक अगर नभी बाइल आना चाहें बटलर आप बटलर के बहुत बड़े फैन लग रहे हैं मुझे नभी बाइस एक चीज जो हमेशा आप से जानना कंडिशन अव यूई के लिए नहीं यूए नहीं इंडिया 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 आपके अकॉर्डिंग आई पील का बेस्ट कैप्टन कौन रहा कौन से एर नहीं आपका आपका पूरा करियर में जब आप देखो उस तरीके से की ओवर ओल अगर मैं पूछ हूँ आप से बेस्ट कैप्टन अकॉर्डिंग टू इंडिया आई पील कि एमेस जी एमेस दो नहीं है अच्छा बेस्ट आई पील ओपनर आपके हिसाब से रोहिट शर्मा और डेविड वार्णर पर्फॉर्मेंस की लिहाज से देखो तो वार्णर पर्फॉर्मेंस के लिहाज से देखेंगे और तो कोई पर्फॉर्मेटर नहीं है एक आखरी सवाल आपसे यह कि आने वाले समय में आपको लगता हो कि कोई यंग इंडियन प्लेयर जो आपको लगता हो यार इस इस बंदे पर नजर रखो ये बंदा तुमारे लिए अच्छा कर सकता है कर्णा के लिए या यादव कॉं र मतलब आप यंग प्लेयर की का estado के में रखेंगे वो टी सिंकते सतलुまだ अगर कोई वेल यूर टीम डू वेल बहुत बहुत शुक्रिया मुहमद अभी थे हमारे साथ और शार्जा वोरियस जैसा मैंने बताया उस टीम का हिस्सा है उमीद करते हैं कि टीम अच्छा करें इंटरनाशनल लीग में जो टी-20 फॉर्माट होने जा रहा है जो स्टार्ट होने जा रहा फिलाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अजाज़त दीजे जै हिंद जै भारत